यूपी बोर्ड के सभी छात्रों के लिए एक बड़ी खुशखबरी, यूपी बोर्ड परीक्षा का time table देर रात जारी। 16 फरवरी से 4 मार्च तक होंगे 10वीं और 12वीं के एग्जाम। यूपी बोर्ड के सभी छात्रों के लिए एक बड़ी खबर, 2023 बोर्ड परीक्षा देने वाले 10वीं और 12वीं के छात्र छात्राओं का time table हुआ जारी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आप लोग के time table है वो जारी हो चुके हैं, जो कि अभी अभी यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया time table है। तो यहाँ पे हम आप सभी को यूपीएमएसपी यानी कि यूपी के आधिकारिक वेबसाइट पे यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आपके क्लास 10th और 12th के जो time table है, ठीक है, वो जारी हो चुके हैं। और यहाँ पे यानी कि 16 फरवरी से आप सभी का 4 मार्च तक पूरे एग्जाम चलेंगे। तो यहाँ पे आप सभी के यानी 16 फरवरी बृहस्पतिवार को, ठीक है, 16 फरवरी 2023 को आपका प्रातः यानी सुबह 8 बजे से 11:15 यानी ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक आप सभी का हाई स्कूल वालों का हिंदी है, ठीक है, और प्रारंभिक हिंदी है। और इसके बाद 16 फरवरी 2023 बृहस्पतिवार को यानी सुबह ही इंटरमीडिएट वालों को सैन्य विज्ञान है। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे यानी कि 16 फरवरी को शाम 2 बजे से 5:15 तक जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका हिंदी और सामान्य हिंदी है। इसके बाद यहाँ पे शुक्रवार, ठीक है, 17 फरवरी 2023 यानी प्रातः सुबह 8 बजे से 11:15 तक हाई स्कूल वालों का पाली में यानी कि अरबी फारसी है। और इसके बाद यहाँ पे इंटरमीडिएट वालों का संगीत गायन, ठीक है, संगीत वादन और नृत्य कला है। इसके बाद यहाँ पे यानी कि शाम 2 बजे से 5:15 तक जो हाई स्कूल वाले हैं इनका संगीत गायन है। और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का कृषि सस्य, ठीक है, और यहाँ पे व्यवसायिक वर्ग के लिए है सामान्य आधिकारिक विषय, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद आता है यहाँ पे 20 फरवरी, 20 फरवरी सोमवार को यहाँ पे, ठीक है, प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक जो हाई स्कूल वाले हैं उनका गृह विज्ञान है केवल बालिकाओं के लिए, और गृह विज्ञान बालकों के लिए तथा उन बालिकाओं के लिए जिन्होंने इसे अनिवार्य विषय के रूप में नहीं लिया है। तो यहाँ पे यानी कि गृह विज्ञान है हाई स्कूल वालों का 20 फरवरी को। इसके बाद 20 फरवरी को जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका लेखा शास्त्र है, ठीक है, यानी वा-, वाणिज्य वर्ग के लिए। इसके बाद यहाँ पे यानी कि 20 फरवरी को ही शाम 2 बजे से 5:15 तक जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका भूगोल है। इसके बाद यहाँ पे आता है मंगलवार 21 फरवरी 2023, ठीक है, प्रातः 8 बजे से 11:15 तक यानी ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक जो हाई स्कूल वाले हैं 10 वाले उनका गणित है। और इसके बाद जो जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका ये सब है, आप लोग पढ़ सकते हो। 21 फरवरी 2023 को ही शाम 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का कंप्यूटर है, ठीक है। और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का 21 फरवरी को यहाँ पे गृह विज्ञान है, ठीक है, और व्यवसाय अध्ययन है। इसके बाद बुधवार 22 फरवरी 2023 को प्रातः 8 बजे से 11:15 तक हाई स्कूल वालों का, 10 वालों का संस्कृत है और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का चित्रकला है, ठीक है, रंजक कला है, प्रावैधिक कला है, आलेखन है। और इसके बाद शाम को यानी कि 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का संगीत वादन है और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का उर्दू, गुजराती, पंजाबी यानी यही सब है। इसके बाद नेक्स्ट आता है बृहस्पतिवार 23 फरवरी 2023 को यहाँ पे प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक हाई स्कूल वालों का वाणिज्य है और इंटरमीडिएट वालों का अरबी फारसी। इसके बाद शाम 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का सिलाई है और इंटरमीडिएट वालों का कंप्यूटर है। इसके बाद 24 फरवरी, ठीक है, 2023 शुक्रवार प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक हाई स्कूल वालों का कृषि है और इंटरमीडिएट वालों का नहीं है। 24 फरवरी को ही शाम 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का मानव विज्ञान है, ठीक है, यानी यही सब है। और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का अंग्रेजी है। इसके बाद नेक्स्ट आता है शनिवार 25 फरवरी 2023 प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक हाई स्कूल वालों का चित्रकला है, रंजक कला है, ठीक है। और जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका सस्य विज्ञान है, मानव विज्ञान है, ठीक है, यानी यही सब है। इसके बाद नेक्स्ट शाम यानी कि 25 फरवरी को ही शाम 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का कुछ नहीं है, इंटरमीडिएट वालों का मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, तर्कशास्त्र है। इसके बाद आता है 27 फरवरी 2023 प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक, ठीक है, 11:15 तक हाई स्कूल वालों का विज्ञान है, साइंस है। और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का एनसीसी है। इसके बाद शाम 2 बजे से 5:15 तक हाई स्कूल वालों का नहीं है और इंटरमीडिएट वालों का जीव विज्ञान है और जो मैथ पढ़ते हैं स्टूडेंट वो गणित है, ठीक है। इसके बाद आता है, इसके बाद 28 फरवरी 2023 दिन मंगलवार प्रातः 8 बजे से 11:15 तक हाई स्कूल वालों का कुछ भी नहीं है और इंटरमीडिएट वालों का यहाँ पे, ठीक है, यानी रंगाई, बेकिंग यहाँ से आप लोग पढ़ सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है शाम यानी कि 2 बजे से 5:15 तक जो हाई स्कूल वाला है उनका कुछ नहीं है और इंटरमीडिएट वालों को नागरिक शास्त्र है, ठीक है, कृषि, वनस्पति विज्ञान यानी यही सब है। इसके बाद बुधवार 1 मार्च 2023 प्रातः 8 बजे से 11:15 तक हाई स्कूल वालों का अंग्रेजी है, ठीक है, इंग्लिश है।
और उसके बाद शाम दो बजे से पाँच पंद्रह तक, ठीक है, इंटरमीडिएट वालों का अर्थशास्त्र है और भौतिक विज्ञान है, फिजिक्स है। इसके बाद बृहस्पतिवार दो मार्च 2023 प्रातः आठ बजे से ग्यारह पंद्रह बजे तक, ठीक है, हाई स्कूल वालों का गुजराती, उर्दू, पंजाबी यही सब है। और इसके बाद इंटरमीडिएट वालों का ये सब है, आप लोग पढ़ सकते हो। शाम दो बजे, ठीक है, यानी कि दो मार्च को ही शाम दो बजे से पाँच पंद्रह तक जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका इतिहास है, कृषि, भौतिक एवं जलवायु विज्ञान है, ठीक है, यहाँ पे जंतु विज्ञान है, यानी यही सब है। इसके बाद शुक्रवार तीन मार्च 2023 प्रातः आठ बजे से ग्यारह पंद्रह तक सामाजिक विज्ञान है हाई स्कूल वालों का, ठीक है, और इंटरमीडिएट वालों का ये सब है, आप लोग पढ़ सकते हो। नेक्स्ट है शाम, यानी कि यहाँ पे तीन मार्च को ही शाम दो बजे से पाँच पंद्रह तक जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका संस्कृत है, ठीक है, और रसायन विज्ञान है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट है शनिवार चार मार्च 2023 प्रातः आठ बजे से ग्यारह पंद्रह तक हाई स्कूल वालों का तीन मार्च तक ही है, ठीक है, यहाँ से हाई स्कूल वालों का समाप्त हो गया। इसके बाद यहाँ पे, ठीक है, यानी कि चार मार्च को इंटरमीडिएट वालों का यही सब है, आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे शाम दो बजे से, यानी कि यहाँ पे चार मार्च को ही शाम दो बजे से पाँच पंद्रह तक, ठीक है, जो इंटरमीडिएट वाले हैं उनका रसायन विज्ञान है, समाजशास्त्र है। तो ये रहा आज का यूपी बोर्ड ने time table जारी कर दिया है 2023 बोर्ड परीक्षा देने वाले सभी स्टूडेंट। तो आप लोग जल्दी से इन सभी टाइम टेबलों का, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अब हार्ड वर्क कीजिए, आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है। सोलह फरवरी से आपके एग्ज़ाम चालू हो रहे हैं, स्टार्ट हो रहे हैं और चार मार्च तक आपके एग्ज़ाम समाप्त हो जाएंगे। तो आपका जो इस बार एग्ज़ाम होगा वो बिल्कुल भी नकल नहीं होगा और बहुत ही कड़ाई से ये एग्ज़ाम हो रहे हैं, इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी कीजिए और आप लोग सौ परसेंट अब स्टडी में ध्यान दीजिए। तो आप लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे सबको पता चल जाए कि आप सभी का time table जारी हो चुका है। यूपी बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के एग्ज़ाम सोलह फरवरी से चार मार्च तक होंगे। प्रदेश में एग्ज़ाम के लिए आठ हज़ार सात सौ बावन सेंटर बनाए गए हैं। हाई स्कूल में इतने तथा इंटर में इतने लाख परीक्षार्थी रजिस्टर्ड हैं। बोर्ड ने सभी तैयारी पूरी कर ली है। बोर्ड ने देर रात परीक्षा का time table भी जारी कर दिया है। इस बार रिकॉर्ड समय में परीक्षाएं कराई जाएंगी। हाई स्कूल की परीक्षाएं तीन मार्च और इंटर की परीक्षाएं चार मार्च तक चलेगी।
यानी कि तेरह कार्य दिवस पर हाई स्कूल और चौदह कार्य दिवसों पर इंटर की परीक्षाएँ होंगी। परीक्षाएँ दो शिफ्ट में होंगी, पहली सुबह यानी कि आठ बजे से ग्यारह पंद्रह बजे तक और सुबह दोपहर दो से पाँच पंद्रह तक होगी। आठ मार्च को होली पर्व है, यानी होली से पहले ही यूपी बोर्ड के एग्जाम खत्म हो जाएंगे। दो फेज में होंगे प्रैक्टिकल एग्जाम। यूपी बोर्ड ने कक्षा दसवीं और बारहवीं के प्री बोर्ड परीक्षा की डेट पहले से ही जारी कर दी है। प्री बोर्ड एग्जाम 16 फरवरी से 20 जनवरी के बीच होंगे। प्रैक्टिकल एग्जाम दो फेज में आयोजित किए जाएंगे। पहले फेज बारहवीं के प्रैक्टिकल 21 जनवरी से 28 जनवरी के बीच आगरा, सहारनपुर, बरेली, लखनऊ, झांसी, चित्रकूट, फैजाबाद, आजमगढ़, देवीपाटन और बस्ती में आयोजित किए जाएंगे। वहीं दूसरा फेज 29 जनवरी से 5 फरवरी तक अलीगढ़, मेरठ, मुरादाबाद, कानपुर, प्रयागराज, मिर्जापुर, वाराणसी और गोरखपुर में आयोजित होंगे। सीसीटीवी से निगरानी, कापियों के हर पेज पर बारकोड, नकल रोकने के लिए एग्जाम सेंटर पर सीसीटीवी कैमरे से निगरानी की जाएगी। इसके अलावा बोर्ड इस बार परीक्षा में बारकोड सिस्टम जारी करने जा रही है। पहली बार कापियों के हर पेज पर बारकोड की व्यवस्था लागू होगी। प्रदेश की परीक्षाओं में करीब तीन दशमलव पाँच करोड़ कापियां इस्तेमाल होंगी। नकल से बचने के लिए बोर्ड ने यह कदम उठाया है। वहीं परीक्षा के बाद कापियों की रैंडम चेकिंग भी की जाएगी। बोर्ड परीक्षाओं के प्रश्न पत्र जीपीसी लेस गाड़ियों से सेंटर को भेजे जाएंगे, जिससे कि पेपर लीक की घटनाओं को रोका जा सके। रूट मैप और एग्जाम सेंटर पर पेपर पहुंचने की टाइमिंग भी तय होगी। गाड़ी रुकने पर कंट्रोल रूम को सूचना दी जाएगी। हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल पे क्लास 10th और 12th की संपूर्ण तैयारी कराई जाती है और बहुत ही इंपॉर्टेंट बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड ट्रिक और टिप्स भी बताए जाते हैं। तो आप लोग हमारे चैनल पे विजिट कीजिए और सभी वीडियो को देखिए और आप लोग बोर्ड एग्जाम में पंचानवे परसेंट लाइए हमारे चैनल से पढ़कर। तो हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल से पढ़कर हर साल कमज़ोर स्टूडेंट भी बोर्ड एग्जाम में पंचानवे परसेंट लाकर एक टॉपर स्टूडेंट बनते हैं। तो आप लोग भी मात्र कम समय में हमारे चैनल से स्टडी कीजिए। हमारे चैनल पे बोर्ड एग्जाम में बिना पढ़े पास होने की ट्रिक भी सभी सब्जेक्ट में, ठीक है, अपलोड है। आप लोग वीडियो जल्दी से उन सभी वीडियो को देखिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए।